हेलो एवरीवन कैसे हैं आप सभी मैं हूँ आपका अपना निजी सलाकार अमितराश शर्मा और आप देख रहे हैं यूदरियल आज की वीडियो कश रह जाता है श्रीमान कल्यान जी के इस कमेंट को इन्होंने स्टार यूनियन डाइची लाइफ इंशूरेंस कंपनी लिमिटेड के अशौर्ड इंकम प्लान की वीडियो के कमेंट सेक्शन में कमेंट किया है अगर आप भी Star Union के Assured Income Plan को समझना चाते हो धारन के साथ तो चैनल पे Life Insurance प्लेलिस्ट चेक करें आपकी सुविधा के लिए Life Insurance प्लेलिस्ट का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है पहले से ही श्रीमान खमोरी जी आपकी इस कमेंट के लिए बहुत बहुत धन्यवाद आपके कमेंट से हमें लगा कि आप पैंशन प्लान की बात कर रहे हैं इसलिए हम आज की वीडियो में ICICI Prudential Life Insurance Company Limited के गारंटिट पैंशन प्लान को समझ रहे हैं हर एक व्यक्ति का Paying Capacity अलग होता है नीड भी अलग-अलग होती है इसलिए इस प्लान में हमें 11 ओप्शन देखने के लिए मिलते हैं प्लान को दो भागों में Divide किया गया है Single Life और Joint Life Single Life का मतलब है जिसने प्लान लिया सिर्फ उसको Pension Joint Life का मतलब है कि अगर आप ये प्लान लेते हैं तो आप अपने जैसे पती-पतनी एकी प्लान में Combined हो सकते हैं या फिर Financially लेकिन Blood Relation में कोई Depended और Unmarried है उसको आप एड़ कर पाएंगे Pension के दो टाइप है Immediate और Defed Defed का मतलब होता कुछ समय रुक के Pension लेना प्लान में काफी जादा Option है हमें Confusion नहीं चाहिए इसलिए हम आज की वीडियो में सिर्फ Single Life Option को ही समझ रहे हैं पहला Option है Single Life Without Return of Purchase Price यानि कि जब तक एक व्यक्ती जीवित है तब तक Pension उसके बाद कुछ नहीं आयू सीमा रखी गए इस Option के लिए 30 साल से लेकर के 100 साल तक की और यह Option केवल Immediate Annuity Option यानि कि Immediate Pension Option के साथ ही आपको मिलता है यह Option लेंगे Whole Life Pension मिलती रहेगी Death हो जाएगी तो Nominee को कुछ भी Pay नहीं किया जाएगा ओके जी यानि कि Death Benefit नहीं है इस Option में और अगर आप Single Life Without Return of Purchase Price Option लेंगे तो आपको Surrender Value भी इसमें नहीं मिलता यानि कि आप Surrender भी नहीं कर पाते हैं उधार हम यहाँ पे ले लेते हैं मालेते श्रीमान A है जिनकी आयू 45 साल की है उन्होंने Single Life Without Return of Purchase Price Option लेंगे तो ऐसे में कम से कम जो प्रिमियम पे करना होगा वो ही हम यहाँ पे मान रहे हैं क्योंकि आप लोग कहते हैं कि Minimum Premium के साथ बताए करो तो 2,3601 रुपे का premium pay करना होगा 12,806 रुपे का सालाना इनको pension amount मिलता रहेगा जब तक ये plan में बने रहेंगे अब दूसरा option आता है यहाँ पे single life with return of purchase price option ये option आपको दोनों ही category में मिलता है immediate pension में भी और deferred pension में भी deferred pension को हम यहाँ पे deferred annuity कह रहे हैं deferred annuity option लेना है single life with return of purchase price में तो 30 साल से लेके 85 साल की IU की सीमा रखी गई है immediate pension के लिए वही 30 साल से लेके 100 साल ये option आप लेंगे तो whole life आपको pension मिलती रहेगी जब तक आप इस plan में बने रहेंगे और अगर death हो जाएगी और immediate pension का option लिया होगा तो purchase price आपके nominee को मिल जाएगी प्लान बंद हो जाएगा policy में surrender value का प्रवधान रखा गया है अगर आप single life with return of purchase price option लेते हैं loan भी ले सकते surrender value का 80 प्रतिशत तक और जो rate of interest यहां पे apply होगा वो 7.5 प्रतिशत का apply होगा जो कि fix नहीं है अब एक चीज़ ध्यान से सुने loan की facility deferred annuity यानि की deferred pension option के लिये ही है वो भी deferred period के अंदर ही loan ले सकते है deferred period खतम होने के बाद नहीं ध्यान दखे गई चीज़ बात आती है surrender value की तो policy के पहले 3 साल के अंदर surrender करेंगे तो जो आपका base premium आपने pay किया उसका 75 प्रतिशत निकाल के जितना आपको pension amount मिल गया उसको घटा देंगे policy के चौते साल पे या उसके बाद policy को surrender करते हैं तो जो आपका base premium है उसका 90 प्रतिशत निकाल के जितना आपको pension amount मिल चुका वो आप घटा देंगे अब plan में आगे जितने भी option में आप से कहूं कि surrender value मिलेगी तो वो इसी terms के अधार पर मिलेगी और इसी तरीके से calculation की जाएगी आगे में चीज नहीं दोहरा हूँगा ध्यान रखेगा और इसलिए वीडियो को ध्यान से देखेगा कहीं भी skip मत करना, skip करो, कुछ नो कुछ मिस्ट कर दोगे अब हम यहाँ पर उधारन ले ले लेते हैं single life with return of purchase price का माल लेते हैं श्रीमान A है जिनकी आयू 35 साल की है वो immediate annuity option को ले रहे हैं single with return of purchase life यानि कि single life with return of purchase price के साथ में इसके लिए इनको कम से कम जो premium है 28,870 रुपे का पे करना ही होगा साला ना जो pension मिलती रहेगी वो 12,644 रुपे की मिलती रहेगी और आगे चल के अगर दैथ हो जाएगी तो return of purchase price इनको वापस मिल जाएगी जो का होगा base premium यानि कि return of purchase price क्या होगी base premium यानि कि 2,15,000 रुपे का amount इनके nominee को दे दिया जाएगा policy बंद हो जाएगी हम माल लेते हैं शरीमान A है जिनके आयू 35 साल की है single life with return of purchase price deferred annuity option वो ले रहे हैं और जहाँ हम बात कर रहे हैं deferred annuity की तो देखिए जो deferred period option है वो एक साल से ले करके 10 साल का होता है deferred period को हम deferred man period भी कहते हैं 35 साल की उमारे तो हमने यहाँ पे 10 साल का deferred man period ले लिया उससे हुआ ये कि जो minimum paid premium निकल के हमारा आया tax के साथ वो 1,52,701 रुपे का आया यानि कि purchase price होगी 1,500,000 रुपे की कि जो सालाना pension जो मिलता रहेगा वो 14,955 रुपे का मिलता रहेगा और यो 14,955 रुपे का जो amount है वो 10 साल के deferred man period में हर साल एखटा भी होता रहेगा जिससे कि अगर death हो जाएगी तो जो base premium में उसके साथ add होके नौमनी को pay कर दिया जाएगा समझ लेते हैं किस तरीके से माल लेते हैं श्रीमान एकी जो मिलत्त्य पॉलसी के 10 साल complete होने पे हो गई यानि कि pension period चालू नहीं हुआ 10 साल deferment period ही चालू था वही complete हुआ तो ऐसे में जो purchase price है उसमें accurate guaranteed edition का जो amount है जोड़ दिया जाएगा और अगर pension का amount मिल गया होता तो वो घटा दिया जाता टोटल received annuity amount को तो मारे example में purchase price हमें पता ही है accurate guaranteed edition का जो amount है वो क्या होगा 14,955 रुपे में हम 10 का गुड़ाएं यहां पे कर देंगे तो क्या हो जाएगा 1,58,550 रुपे का यह amount हो जाएगा purchase price का जो हमारा amount है वो 1,50,000 का होगा और total received annuity amount हमारे यहां पे 0 है तो 2,99,550 रुपे का amount श्रीमान एके nominee को दे दिया जाएगा और policy बंद हो जाएगी ठीक है जी इस तरीके से deferred period में death benefit की calculation की जाती है ध्यान रखिएगा अब आता है option number 3 option number 3 है single life return of purchase price from the age of 76 यानि कि 76 साल की उमर से जो purchase price है वापस मिलना शुरू हो जाएगी इस option के लिए IUC माय 30 साल से लेके 70 साल option लेंगे whole life आपको pension मिलेगा और आपके 76 साल के होने से लेके 95 साल के होने तक लगातार आपके purchase price का 5 प्रतिशत आपको हर साल वापस मिलता रहेगा और अगर 76 साल के होने से पहले ही दैत हो गई तो जो base premium आपने pay किया होगा जो purchase price होगा वापके nominee को pay कर दिया जाएगा वापस और अगर आप 76 साल के हो चुके होंगे तब दैत होगी तो जो balance purchase price होगा वापस किया जाएगा आपके nominee को balance purchase price का मतलब है कि जो base premium आपने pay किया plan को लेने के लिए उसमें से जो 5-5 प्रतिशत amount pay किया जा रहा था आपके 76 साल का होने से purchase price का वो amount total करके घटा दिया जाएगा तो balance purchase price आजाएगा वो आपके nominee को दे दिये जाएगा surrender की facilities option में आपको मिलती है loan की नहीं surrender value कैसे निकालेंगे पहले ही मैं आपको बता चुका हूँ अब हम यहाँ पे उधारन ले ले लेते हैं हम माल लेते हैं श्रीमान A है जिनकी आयू 35 साल के जोनोंने single life with return of purchase price from the age of 76 लिया है तो उनका यहाँ पे purchase price है 2,15,000 रुपे का तो paid premium जो हो जाएगा वो 2,18,871 रुपे का होगा तो जो सालाना जो pension इनको मिलने लगेगी वो होगी 12,273 रुपे की हर साल 76 साल का होने से पहले देत हो गई तो 2,15,000 रुपे nominee को मिल जाएगा price at age 80 years entry age limit रखी गई है 30 साल से लेके 70 साल whole life pension मिलती रहेगी अगर आप यह option लेते हैं तो अब आपने यह option लिया जैसे ही आपकी उमर 80 साल की होगी तो जो भी आपने premium पे किया होगा जो base premium होगा without tax वाला उसका 50 प्रतिशत आपको दे दिया जाएगा 80 साल का होते ही और उसके बाद में जो प्रचास प्रतिशत बच जाएगा वो आपके death होने पे आपके nominee को pay कर दिया जाएगा ठीक है जी यह option आप लेंगे तो surrender value का प्रफदान इसमें आपको मिल जाएगा surrender value कैसे निकालेंगे उल्ड़ी आपको बता दिया गया है और आपके दिमाग में होगा कि 80 साल का होने से पहले दैत हो गई तो जो भी आपका purchase price है यानि कि जो base premium आपने pay किया है वो आपके nominee को pay कर दिया जाएगा policy बंद हो जाएगी example ले लेते हैं माल लेते हैं श्रीमान रवी है जिनकी आयू 40 साल की है उन्होंने single life with 50 percentage return of purchase price at 80 years of age का option लिया दो लाक अठार आजार आट से कत्तर रुपे उन्होंने pay किये तो सालाना pension का जो amount उनको मिलने लगेगा वो 12,296 रुपे का मिलने लगेगा क्योंकि ये जो option है immediate annuity में है deferred में नहीं अब option नमबर 5 आता है single life with return of purchase price at the age of 80 years याने कि plan के अंदर रहते हुए 80 साल के आप हो गए तो आपको purchase price आपका वापस दे दिया जाएगा और उससे पहले जब तक आप जीवित रहेंगे प्लान में आपको pension मिलती रहेंगी उसी कौम याँ पे whole life pension के रहे हैं और अगर 80 साल का होने से पहले death हो गई तो जो purchase price है तो भी नोमनी को दे दिया जाएगा ठीक है जी और 80 साल तक अगर आप जीवित रहे death नहीं हुई तो भी आपका purchase price जो है ऐसा प्रवदान इसमें है उधारन ले ले लेते हैं माल लेते हैं श्रीमान दीपा के जिनकी आयू 40 साल की है उन्होंने single life with return of purchase price at 80 years of age लिया दो लाग 39,051 रुपे का premium उन्होंने कम से कम पेही करना ही होगा तब ही जाके सालाना जो pension है वो 12,489 रुपे का बैठेगा और 80 साल का होते ही 2,25,000 रुपे का amount इनको वापस मिल जाएगा प्लान के अंदर ध्यान लखिए जो annuity का limit है वो ये कहता है कि सालाना 12,000 रुपे का प्रेम वो आपका pension amount बैठना चाहिए तब ही आप ये प्लान ले सकते हैं ठीक है जी इस option में 80 साल का पहले होने से अगर इनकी death होगी दीपक जी की तो जो इनका base premium है वो इनके nominee को दे दिया जाएगा प्लान बंद हो जाएगा अब है option number 6 option number 6 कहता है single life with return of purchase price की इस case में critical illness के case में permanent disability के चलते जो की accident के चलते हुई हो या फिर death case में immediate annuity और deaf annuity दोनों में ही मिलता है पहले हम immediate annuity की बात कर रहे है age limit रखी गए या 30 साल से लेकर के 70 साल अगर 80 साल की उमर से पहले critical illness होती है या accident के चलते permanent disability हो जाती है इन दोनों में से जो भी पहले होता है तो जो purchase price होगा वो company दे देगी यहाँ पे आपको क्योंकि आप जीवित रहेंगे ऐसे में और अगर आप 80 साल के हो गए है या 80 साल के बाद ने आपको critical illness या accidental permanent disability होती है तो वो under the cover नहीं है उस case में केवल death benefit पे किया जाएगा जो की purchase price होगा जो आपने base premium pay किया हो गया होगा आपके द्वारब वो ठीक है जी उधारन ले ले लेते हैं यहाँ पे कि श्रीमान एम है उनकी उमर 40 साल के उन्होंने single life with return of purchase price on critical illness, permanent disability और death option लिया तो ऐसे में उन्होंने 2,18,870 रुपे का कम से कम amount पे किया तब ही जाके उनको सालाना 12,587 रुपे का pension मिलता रहा और 80 साल का पहले होने से अगर उनको critical illness हो गई या disability हो गई तो उनका जो purchase price है वो वापस उनको मिल जाएगा और अगर death हो गई तो भी purchase price वापस मिल जाएगा अब बात करतें deferred annuity के option की इस option में single life with purchase price यानि कि single life with return of purchase price on critical illness permanent disability due to accident और death case में अगर आप deferred annuity option ले रहे हैं तो 30 साल से लेके 85 साल तक की आयू limit है एंट्रेज लिमिट है deferment period का option है एक साल से लेकर के 10 साल तक का अगर आपके 80 साल होने से पहले deferment period के दोरान आपको critical illness हो जाए या permanent disability हो जाए देट हो जाए तो ऐसे में purchase price के साथ में जोड़ा जाएगा accurate guaranteed addition उसका comparison किया जाएगा purchase price का 105 प्रतिशस से दोनों में से ज़्यादा होगा वो आपको दे दिया जाएगा और आपके 80 साल का होने से पहले आपको critical illness या permanent disability due to accident या death होती है लेकिन deferment period के बाद में तो भी जो आपका purchase price है उसमें accurate guaranteed addition को जोड़ा जाएगा और जितना भी pension amount आपको मिल चुका होगा critical illness या permanent disability या आपके death होने से पहले total pension command वो घटा दिया जाएगा फिर उसका comparison किया जाएगा आपके purchase price के साथ में दोनों में से जाएगा आपको pay कर दिया जाएगा critical illness के case में death के case में आपके nominee को और अगर आप 80 साल के हो चुके होंगे तो सिर्फ death case में ही purchase price आपके nominee को वापस की जाएगी यानि कि critical illness permanent disability का cover नहीं होगा अगर आप 80 साल के हो चुके होंगे तो ठीक है जी यह चीज़ ध्यान रखेगा अब हम यहाँ पे example ले ले लेते हैं और नुटी का single life with return of purchase price on critical illness और पर्मानेंट डिसिबिलिटी ड्यूटी एक्सिदेंट और दैथ माले तेश रिमान के हैं जिनके आयू 40 साल की यह 10 साल का deferment period उन्होंने ले लिया ले सकते हैं कि 40 साल की उमर है तो ऐसे में जो minimum इनको premium पे करना पड़ेगा वह एक लाग बाइ हैं अब हम यहाँ पे माल लेते हैं कि deferment period जो 10 साल का है वो जैसे ही complete हुआ तो यहाँ पे श्रीमान के को critical illness हो गई तो हम यहाँ पे क्या देखेंगे जो accurate guaranteed edition है वो कितना है वो मैंने आपको पहले भी बताया था कि जो सालाना जो आपका annuity का amount है वो ही add होता रहता है हर साल त दोनों को जोड़ देंगे तो 2,45,680 रुपे का amount यहाँ पे श्रीमान के को मिल जागा क्यों कि श्रीमान के को यहाँ पे critical illness होई है और policy बंद हो जाएगी अब कौन कौन सी critical illness को under the cover किया गया 7 है जो आपकी screen के ऊपर है 1y1 PDF में आपको telegram channel पे भी दे दूंगा जिससे कि critical history के बारे में बिर्कुल मत चुपाईएगा कहीं आप सोचेगी चुपा ले और option ले ले तो आगे चलके आपको ही दिक्कत आईगी अब हम अगले भाग में joint life option को समझेंगे example के साथ में अगर आपको कोई confusion है तो comment section में आप पूर सकते हैं आपको को सुझावे तो आप वो कभी भी अधूरी नहीं लेते हैं पॉलिसी डोकुमेंट पढ़ने की आदत डालिये बहुत बहुत